दोस्तो इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ कैसे आप अपने गूगल मीट में नेम को चेंज कर सकते हो दोस्तो गूगल मीट में नेम चेंज करने का जो स्टेप से बहुत ही असान है अगर दोस्तों आपको भी जानना है कि Google Meet में नाम कैसे चेंज करते हैं तो इस वीडियो में मैं आपको step by step बताऊंगा आपको वीडियो में सारे steps अच्छे से देखना है Google Meet में नेम चेंज करने का तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं तो सबसे पहले दोस्तों आपको अपने phone में Google Meet अप को open कर लेना है अगर दोस्तों आपके phone में Google Meet अप इंस्टॉल नहीं है तो simply आपको अपने phone में Google Meet अप को download कर लेना है अपने phone में, Google Meet आप को download करने के लिए आपको अपने phone में play store open करना है, फिर यहाँ पर आपको search वाले option में Google Meet लिग कर search करना है, उसके बाद यहाँ पर दोस्तों आपको Google Meet पर tap करना है, और यहाँ से आपको download वाला option दिख जाएगा, तो simply आपको अपने phone में Google Meet को download कर लेना है तो यहाँ पे मैंने already Google Meet को download करके रखा है तो simply मैं इसे open कर लेता हूँ अब दोस्तो Google Meet open होने के बाद जब आप meeting join करते हो या फिर create करते हो तो यहाँ पे आपका कुछ इस तरह से नाम सो हो जाता है Google Meet में जैसे कि यहाँ पे अभी मेरा Google Meet में जो नाम सो हो रहा है अंकीत राज के नाम से सो हो रहा है तो इसे change करने के लिए यहाँ पे आपको top right corner में एक profile का option रहता है simply आपको इस पर tap करना है अब यहाँ पे आपके phone में multiple Google accounts add है तो simply यहाँ पर आपको वो account को select कर ले ना जिस account से गूगल मीट में use करते हो account select करने के बाद आपको उस account के नीचे एक Manager Google Account का option रहता है तो simply आपको इस option पर tap करना है उसके बास यहाँ पर home के side में एक personal information का option रहता है simply आपको इस option पर tap करना है अब उसके बाद यहाँ पर basic information के section में आपको एक name का option दिख जाएगा simply आपको name change करने के लिए इस option पर tap करना है दोस्तों यहाँ पर आपको एक बात ध्यान देना है यहाँ पर अगर आप नाम change करते हो Google के जितने भी apps हैं जैसे YouTube, Google, Classroom और इस name से आपने ID बना रखा है तो वहाँ पर भी आपका जो नाम होगा वो change हो जाएगा Google के जितने भी apps होंगे सारे में name change हो जाएगा तो यहाँ पर जैसे मैं name change करने के लिए जैसे यहाँ पर अंकीत राज है तो यहाँ पर मैं अंकीत कुमार कर देता हूँ नाम लिख लेने के बाद आपको नीचे के तरफ scroll करना है और यहाँ पर आपको एक save का option दिख जाएगा simply आपको इस option पर tap करना है उसके बाद दोस्तों आपका जो name होगा Google meet में वो change हो जाएगा successfully अब यहाँ पर आप जब भी नया meeting join करेंगा या फिर create करेंगा तो यहाँ पर आपको जो name होगा वो change किया होगा जैसा कि दोस्तों आप यहाँ पर देख सकते हो जो मेरा पहले नाम था वो अंकीत राज के नाम से था अब यहाँ पर मैंने change करके अंकीत कुमार कर लिया है तो यहाँ पर कुछ इस तरह से दोस्तों आप Google meet में name change कर सकते हो उमीद करता हूँ दोस्तों आपको वीडियो में समझ में आ गया हुआ कि Google Meet में नेम कैसे चेंज करते हैं और अगर दोस्तों आपको वीडियो में कोई step समझ में नहीं आया तो अब हमें नीचे comment box में कूछ सकते हो और ये वीडियो आपके लिए useful रहा तो वीडियो को लाइक करें और चैनल पर नए हो तो चैनल को भी subscribe करें फिर मिलेंगे अगली वीडियो में